नमस्कार मेरा नाम अचल है इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा लुईस हे के अकॉर्डिंग अपने आप से प्यार करने का दूसरा सबसे ज़रूरी तरीका दोस्तों हम अक्सर अपने आपको गलतियों के लिए दोश्ट देते रहते हैं हम ऐसा कर सकते थे वैसा कर सकते थे हमसे ये नहीं हो पाया हम अच्छे नहीं है किसी ना किसी तरीके से अपने अंदर खुद ही अपने लिए नाराजगियों को पालते रहते हैं ये नाराजगियां, कभी हमें अपने पेरेंट से मिलती हैं, कभी टीचर्स से मिलती हैं, सुसाइटी से मिलती हैं हम किसी और के पैमाने पर खरे नहीं उतर पाते हैं और मन ही मन अपने लिए अपने अंदर नफरत पालने लगते हैं तो हमें सबसे जरूरी जो दूसरा तरीका है खुद से प्यार करने का वो है अपने आपको माफ करना गलतियां हर कोई करता है और करता ही रहेगा अपनी उन गलतियों के लिए अपने आपको माफ करना सीखें गलतियों के बोज तले आप अपने आपको जितना दबाते चले जाएंगे आपके लिए आगे बढ़ना उतना ही मुश्किल होता जाएगा सोचिए यदि आप एक बैग उठा कर चल रहे हैं और उसके अंदर बड़े बड़े पत्थर भरे हुए हैं जो आपकी पुरानी गलतियों, फेलियर्स और जो भी आप नहीं कर पाए उसके लिए आपके मन में खुद के लिए नाराज़्दी है तो कितना मुश्किल होगा आगे बढ़ना आप ठकते जाएंगे मैं चाहूंगा कि आप इसी समय एक नोट पैड लें, पैन लें और लिखें कोई भी ऐसे पाँच, इंसिडेंस, कारण जिनके लिए आपको अपने आपको माफ करने की ज़रूरत है कुछ समय लें और लिखें यदि आपने ये लिस्ट बना ली है, तो अब आपको अगला काम ये करना है कि एक-एक कारण को लेकर मन ही मन ये सकरात्मक विचार को दोराना है आप इसे बोल सकते हैं या फिर मन ही मन दोरा सकते है मैंने खुद को माफ किया और आजाद किया मैंने अपने आपको इस चीज़ के लिए माफ किया और आजाद किया उन गलतियों के नाराज़गियों के बोच को अपने मंद से हलका होते हुए देखें बार बार इस सकरात्मक विचार को दोहराते जाएं मैंने खुद को माफ किया और आजाद किया मैंने खुद को इस चीज़ के लिए माफ किया और आगे बढ़ने के लिए आजाद किया गहरी सांस लेते हुए ये सकरात्मक विचार दोहराते जाएं महसूस करें कि आपको इस समय कैसा लग रहा है यकीनन ही आप हर एक सकारात्मक विचार के साथ हलका महसूस करेंगे दोस्तों, फॉर्गिवनेस यानि शमा करना, माफ करना, इसका अभ्यास हमें रोजाना करना चाहिए रोज कुछ न कुछ हमारे जिनकी में ऐसा होता रहता है जिससे हम खुद को दोशी मान बैठते हैं सोने से पहले रोजाना खुद को आजाद करने का अभ्यास करें माफ करने का अभ्यास करें हलका महसूस करें और एक नए उमंग भरे अगले दिन के लिए हलका महसूस करें धन्यवाद